हेलो फ्रेंड्स, आज हम पुरानी सलवार से प्लाजो बनाएंगे और हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। आपने अगर कभी भी ऐसा मतलब नहीं बनाया है प्लाजो सलवार का तो आप भी आसानी से बना लोगे। अगर बिगनर हो, अच्छी सिलाई आपको नहीं भी आती है तो भी आप अच्छे से बना लोगे। ये देखिए, ये मेरी पुरानी सलवार है। इस तरह से हम इसे रख लेंगे और सबसे पहले हम इसकी जो मोहरी है उसे कट कर देंगे, क्योंकि उसकी हमें कोई भी ज़रूरत नहीं। मोहरी को कट के इस तरह से अलग कर लेंगे सलवार से। ये देखिए, यहाँ पे मैंने मोहरी कट कर ली है। हम साइड पे रख देंगे क्योंकि इसकी हमें कोई नीड नहीं है। और उसके बाद ये देखिए, ये सलवार के जो प्लेट्स लगे हुए हैं, पहले हम इस बेल्ट को अलग करेंगे। हम इसे कट करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन हमारी सलवार की जो लेंथ है ना प्लाजो की, वो कम हो जाएगी, इसलिए हम जो टंके निकाल लेंगे इस तरह से, आसानी से ये अलग हो जाएगी। आप धीरे धीरे आराम से करना, नहीं तो जो है कपड़ा फट भी सकता है। देखिए जी, इस तरह से हमारी जो बेल्ट है वो अलग हो गई है। अब हमें क्या करना है, जो इसकी ये प्लेट्स हैं इनको भी हम उधेड़ लेंगे, इसके टंके सभी निकाल देंगे। इस तरह से धीरे धीरे करके आप ये सारे प्लेट्स निकाल लीजिए। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सारे प्लेट्स निकाल लिए हैं सलवार के, और ये कुछ इस तरह से आ गई है हमारी। अब हमारी जो जो आसन वाली सिलाई है, इस सिलाई को भी हम निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने ये भी सिलाई निकाल ली है और ये हमारे तीन पीस हो गए हैं, एक पल्ला और ये दूसरा पल्ला और एक हमारी बेल्ट। यहाँ पर मैंने सलवार के सारे कपड़े को प्रेस कर लिया है और अब हम ये एक पीस दूसरे पीस के ऊपर रखेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमारे ये फोर फोल्ड हो गया है, दोनों पल्ले हमने इस तरह से रख लिए हैं और ये हमारी बेल्ट है। इस तरफ हमारे जो प्लेट्स लगे हुए थे वहाँ पर हमारा आसन था। अब हमें क्या करना है, ये जो बेल्ट है इसको उठा के जहाँ पर हमारे पहुँचे थे मोहरी वाली जगह वहाँ पे रखेंगे इस तरह से। यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है, पहले जो हमारी बेल्ट इस तरफ थी और ये देखिए अब यहाँ पहुँचे वाली साइड हमें ये रखनी है। यहाँ पर हमारी ये जो बेल्ट है, अगर आपके नाप के अकॉर्डिंग ये बड़ी है तो आप इसे कम भी कर सकते हो। और अब हम इसे यहाँ तक रखेंगे, बेल्ट के बराबर होना चाहिए हमारा ये कपड़ा।
ताकि जब हम बेल्ट को अटैच करें तो ये अच्छे से अटैच हो। इस तरह से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है सलवार को प्लाजो में कन्वर्ट करने का। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए, ये हमारी जो बेल्ट थी ये हमने फोर फोल्ड करके रखी थी और ये देखिए नीचे वाला जो कपड़ा है वो भी फोर फोल्ड है। चार तह में ये कपड़ा है दोनों का, ये अच्छे से हमारा अटैच हो जाएगा। अब हम इसकी लेंथ को नापेंगे। आप अपना कोई भी पुराना प्लाजो ले लीजिए और इस तरह से इसके ऊपर अपना प्लाजो रख लीजिए मेजरमेंट के लिए। अब इसके ऊपर प्लाजो को अच्छी तरह से सेट करके रखेंगे। अब ये देखिए लेंथ इसकी पूरी आ रही है हमारी, सिर्फ फोल्ड करने वाला कपड़ा ही नीचे है। इस तरफ से हम पूरा पूरा ही प्लाजो रख लेंगे क्योंकि इस तरफ कोई भी सिलाई नहीं आएगी। मुझे यहाँ पर प्लाजो की जो मोहरी है वो इससे थोड़ी कम ही चाहिए। अगर आपको बड़ी मोहरी चाहिए तो आप इस तरह से इसे इस जहाँ तक बढ़ा सकते हैं। आसन तक यहाँ तक आएगा। अगर आप कम करना चाहते हैं मोहरी तो आप इस तरह से इसकी कटिंग कीजिए। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग करना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए बिल्कुल उसी प्लाजो की तरह यहाँ तक हमारा आसन होगा और आगे हम इसको पूरा पूरा ही कट करेंगे क्योंकि मुझे इससे थोड़ी सी कम ही मोहरी चाहिए। आप इसकी मोहरी जितनी भी ज़्यादा बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं, जितनी आप चाहो। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब इस प्लाजो को हम साइड पे कर देंगे और ये कपड़ा हमारा जो है ये अलग कर देंगे। ये हमारी प्लाजो की कटिंग हो गई है। मेरे प्लाजो की लेंथ यहाँ पे पूरी पूरी आई है और अगर आपके प्लाजो की लेंथ कम हो रही है तो इस वाले कपड़े को इस तरह से नीचे रख के आप कितनी भी लेंथ बढ़ा सकते हो। इसके बीच में भी जॉइंट लेस लगा सकते हो, नहीं तो इसके ऊपर भी अटैच रख कर सकते हो कोई भी लेस। कई लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि हम जब सलवार से प्लाजो बनाते हैं तो उनकी लंबाई कम हो जाती है। इस तरह से आपकी लंबाई का कोई भी इशू नहीं होगा। अब देखिए इसको सिलाई करने के लिए हम इस पीस को अलग कर लेंगे, इस तरह से रखेंगे। और ये देखिए पहले हम इसके आसन की सिलाई करेंगे। इसकी सिलाई के लिए पहले हम इन पीसेस को रॉन्ग साइड कर लेंगे, इस तरह से उल्टी साइड कर लेंगे आसन की सिलाई के लिए। दोनों पीसेस को इस तरह से ही उल्टा करके रख लेंगे।
अब हम इसके आसन की सिलाई करेंगे। आसन को इस तरह से पकड़ के इस तरफ सिलाई लगा लेंगे और यहाँ पर ऐसे रखेंगे इस पीस को और दोनों तरफ हम सिलाई लगा देंगे आसन पे। आप चाहो यहाँ पे डबल सिलाई भी लगा सकते हो। बाद में हम बेल्ट अटैच करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने ये सिलाई लगा ली है दोनों तरफ और ये बेल्ट भी हमारी पूरी बराबर आ रही है इसके। अब हम बेल्ट को अटैच करेंगे। ये देखिए उसी तरह से फिर हम रख लेंगे सीधा करके ऐसे। अब हमारी बेल्ट की भी और प्लाजो की भी रॉन्ग साइड है ऊपर वाली तरफ। अब ये देखिए बेल्ट को हम अटैच करेंगे इसके साथ और ऐसे रख के पूरे राउंड में हम सिलाई लगा देंगे। बेल्ट को प्लाजो के साथ अटैच कर देंगे इस तरह से। और इसके बाद हम जो जो नीचे वाला हिस्सा है इसे इस तरह से मोहरी को फोल्ड कर लेंगे। दोनों मोहरी को इस तरह से ही फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने बेल्ट जो है प्लाजो के साथ अटैच कर ली है और यहाँ पे हम लास्टिक या डोरी कुछ भी डाल सकते हैं ऊपर की तरफ। अब हम क्या करेंगे, जो नीचे इसके पहुँचे वाला कपड़ा है उसे इस तरह से डबल फोल्ड कर देंगे और दोनों पहुँचे पे हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने बेल्ट भी इसके साथ अटैच कर ली है और नीचे भी मैंने पहुँचे को इस तरह से फोल्ड कर लिया है दोनों पहुँचे को। अब हम ये वाली सिलाई लगाएंगे, यहाँ से लेके दूसरे पहुँचे तक हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे हमने प्लाजो को पूरी तरह से रेडी कर लिया है, सिलाई भी हमने लगा ली है फिटिंग की और ऊपर हमने जो बेल्ट है उसमें इलास्टिक डाली है। मैंने इस पर पतली इलास्टिक ही डाली है क्योंकि मैंने ये नाइट सूट के लिए बनाया है। ये देखिए कितने अच्छे से ये बन के रेडी हो गया है। मैं आपको पहन के भी दिखाती हूँ कि ये पहनने के बाद कैसा लगता है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि ये पहनने के बाद इसकी फ़िटिंग अच्छी नहीं आएगी, हमने इतनी मेहनत भी की है। तो मैं आपको पहन के दिखाती हूँ। ये देखिए पहनने के बाद ये बहुत ही कंफर्टेबल लग रहा है, किसी भी तरफ से कोई भी खिंचाव वगैरह नहीं है।
बहुत ही अच्छे से ये बन के रेडी हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.